हम लोग का मिनी जू का ना जो ऊपर का जाल है रेडी हो रहा है और अभी देख रहे हैं हमारे मिस्त्री साहब भी आ चुके हैं। तो आज ये बन के ना रेडी हो जाएगा, तब हम लोग का मिनी जू का जो जाल है ऊपर से लगा देंगे। देख रहे हैं ऊपर में चादर लगा दिए हैं, बस ये जाल की वजह से रुका हुआ था, तो आज ये भी रेडी हो जाएगा। तो अभी तीन भी बज चुका है, तीन, तो अभी एक घंटे में या डेढ़ घंटे में ये रेडी होगा, तब हम इसको ऊपर फिट करेंगे। अभी हो गया है रात और हम लोग का जो जाली है बन के रेडी हो गया है। हेलो दोस्तों, तो अभी सुबह का समय है और सुबह सुबह हम आ गए हैं अपने मिनी जू का जो जाल बन गया है ना, रात बहुत रात हो गया था, इस वजह से हम लोग उसको छोड़ दिए थे। तो अभी बन गया है, पूरा वेल्डिंग हो चुका है, बस उसको ऊपर की तरफ में चढ़ा देना है। तो अभी हम लोग इसको देखने के लिए आए हैं, तो देख रहे हैं अभी कितना मस्त सा ये बनाए हैं। और एक हमारे पास फालतू हो गया था ना, तो इसको बीच में दे दिए। ये भी रात की वजह से ना देख रहे हैं बीच सेंटर में नहीं है, इधर कम है इधर ज़्यादा है, ये बीच सेंटर में नहीं है, रात में दिखा होगा नहीं होगा ना, इस वजह से ऐसा हो गया। तो अभी देख रहे हैं अभी बन के हम लोग का ये रेडी हो गया है। तो इसको आज, आज वो बोले आज हम नहीं आ पाएंगे, तो ये कल ही चढ़ पाएगा ऊपर में। बस इसको चढ़ा देने के बाद हम लोग का मिनी जू हो जाएगा रेडी। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और खैरियत से होंगे। तो अभी हम लोग चलते हैं अपने मिनी जू के अंदर में। जो हम लोग का गेट है, गेट का ये जाल भी आके रखा हुआ है, बस हम लोग को ये देख रहे हैं, इसको हम मैंने ना फिट करके रख रखा था। तो अभी जैसे ही फिट करके रखा, थोड़ा हवा लगा होगा तो नीचे की तरफ गिर गया है। तो इसको भी हम जैसे ही ऊपर में लग जाएगा जाल, बस इसको लगा के रेडी कर देंगे। मैं इसलिए नहीं लगा रहा हूँ ना, बाय चांस मुझे कोई दिक्कत हो इधर, जैसे रुकना हो उठाना हो, तो जैसे हम लोग को यहाँ पे हटाना पड़ा था ना कहीं ओसन, उसको भी ना हटाना पड़े, इसलिए मैं उस गेट को ना रेडी नहीं कर रहा हूँ, नहीं तो अभी तक वो रेडी हो गया था। और ये वाला देख रहे हैं, इसमें कितना ये सब हो गया है, ये सब ना रहर का दाल है, जो हम लोग रहर का दाल खाते हैं ना, देख रहे हैं ये सब रहर है, कितना मस्त फूला हुआ है। हमारे मिनी जू में देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है, ऊपर से ढक जाएगा तब इसको देखने में और अच्छा सा लगेगा, लग रहा है पेड़ों जो छाया वाला पेड़ होता है ना उस टाइप का लगेगा। तो अभी हम लोग का आज तो ये फिर नहीं हो पाएगा क्योंकि आज वो मिस्त्री कहीं और जा रहे हैं, तो ये कल पक्का हो जाएगा। तब हम लोग का कल से अपना मिनी जू में फर्स्ट हम लोग लेकर आएंगे अपने कबूतरों को, कबूतरों को करेंगे इधर शिफ्ट। फिर हमारी बकरी, बकरी जो हम बोले थे ना गांव वाली लेने गए थे, तो कल तो हम लोग जा नहीं पाए, दिन भर ना उसी में लग गया। मिस्त्री से बोले थे और मुझे भी लग रहा था दो घंटे में हो जाएगा, पर दो घंटे में नहीं हुआ। वो इतना ही बारीक से मजबूती जाल बना है ना, इस वजह से वो लेट भी हो गया। और मैं जो बता रहा था कि अगर हम बाहर से खरीद के लाते ना तो वैसा मजबूत नहीं मिलता, मिलता पर वैसा नहीं मिलता। ये तो हम लोग खुद से खरीद के बनाए ना, तो ये हम मुझे बहुत अच्छा लगा। अगला बार अगर हम इससे भी बड़ा मिनी जू अगर बनाएंगे, अपनी मिस्त्री को बुला के और ये लगवाएंगे। तो अभी हम लोग चलते हैं अपने परिंदे, जो कि सुबह सुबह का समय है, क्या कर रहे हैं।
हमारी हिरनी ना इधर बांध रखे हैं और इसको इतने सारे पत्ते दे रखे हैं ना, ये आराम से खाती रहे। अभी इसको लग रहा है ना हम लोग रोटी लेकर आए हैं, इसलिए उठ के ना बैठी हुई थी, उठ के खड़ी हो गई। तो अभी हम तुम्हारे लिए रोटी नहीं लाए हैं, आज हो सकेगा तुम्हारा दोस्त लेकर आ जाएंगे, पर आज भी हम नहीं लेकर आ पाएंगे इसका दोस्त, क्योंकि क्या है ना मेरा एक रिश्तेदार में तबीयत ख़राब हो गया, इस वजह से मुझे उधर जाना होगा। तो आज फिर इसका दोस्त हम लोग नहीं लेकर आ पाएंगे। क्या हो गया? हाय, तो ये भी जब भी हमारा आवाज़ सुनता है ना हमारा बेटा, तुरंत दौड़ते हुए चला आया। ये भी जाएगा अंदर की तरफ, देख रहे पहले पहुंच गया है। सुबह का समय ना तो हर तरफ अंधेरा अंधेरा सा मुझे लग रहा है। तो फर्स्ट में मैं ये क्या करता हूँ ना, इसको गिरा देता हूँ, इसके वजह से कुछ रोशनी आएगा। ये सब र-, हम लोग ढक रखे ना कि अंदर हवा ना आए। ठंडा का मौसम है ना, ठंडे की वजह से ना हमारे दो चार परिंदे थोड़ा डेट भी कर गए, तो इसलिए ये सब सेफ्टी में ना इन सबको इधर से ढक रखे हैं। और हमारे जो परिंदे रहे कबूतर, इनको भी ढके हैं, तो इनको खोल देते हैं। हटा दो हटा दो, देख रहे हैं। अरे भी ये हमारी कबूतरी बहुत जल्दी अंडा देने वाली है। बस ये दो दिन और इंतजार कर ले, दो दिन बाद हमारा पूरा फाइनल ही रेडी हो जाएगा, तब वो लोग चले। नहीं वो ठीक है, वो ठीक है, छोड़ दो। तो अभी दो चार जो है बाहर की तरफ से घिरा हुआ है, तो पहले मैं उसको निकाल के आ जाता हूँ। तो इधर से इसको गिरा देना है जिससे रोशनी अंदर की तरफ जाए, और एक इधर में है, इसको गिरा देते हैं, और एक इधर में है, इसको गिरा देते हैं। अब थोड़ा रोशनी हम लोग का अंदर जाने लगा। ये जाल दे रखे ना, कोई भी कीड़ा वीड़ा अंदर ना जाए। वैसे इधर ना सांप वाप भी बहुत ज्यादा निकलता है लोग, तो अंदर की तरफ ना जाए। और वो सांप वाप ना अंडा खाने के लिए ना अंदर की तरफ आ जाता है। कई बार ना ऊपर से इधर जो गो होता है ना, क्या आप लोग बोलते हैं, हम लोग गो बोलते हैं, जो फूकता है, वो अंदर की तरफ आ, आ गया था, तो इस वजह से इतना घना जाली लग गया। तो हमारी चाइना murgi इधर की तरफ में अभी सब कुछ दिखने लगा है, नहीं तो अंधेरा अंधेरा था। क्या हुआ? लगा दो लगा दो, ए, गेट बंद कर रहा है। चलो हो गया, चलो अंदर। मंकी कहाँ है? उधर है। तो हमारे सभी चूजे ना देख रहे हैं, उसकी माँ लेकर ना बैठी हुई है। मैं भी इधर दिखाता हूँ, इधर कितने प्यार से ना बैठी हुई है, लेकर उसकी माँ सभी चूजों को बैठी है। और हमारा जो रेबिट है इधर में क्या कर रहा है, पानी पी रहा है। क्या हुआ? हाँ उधर है मंकी, देखिए उधर चला गया ना, तो छोड़ दो। तो अभी रोज की तरह हम लोग का murgi तो अभी अंडा दे नहीं रही है, तो आज फिर हम लोग चेक करते हैं, क्या पता दी होगी, तो हम लोग देख कर आते हैं।
इसके ही अंदर मुझे छह अंडे मिले थे और उस उस दिन के बाद ना मुझे अंडा ही नहीं मिला। इधर तो कहीं अंडा नहीं दिख रहा है, देख रहे हैं कहीं पे भी अंडा है ही नहीं। इधर में अंडा है, अंडा है ही नहीं, पता नहीं क्या हो गया। और अभी हमारी मुर्गी कुड़ुक भी नहीं हुई है, मुझे लगता है कहीं अंडा दे रही है और हमारा मोंकी लेके भग जा रहा है। क्या हो गया? अंदर मत आओ, अंदर गंदा हो जाएगा, रुको हम बाहर आते हैं। मुझे लगता है कहीं हमारा मोंकी ना लेके भग जा रहा है, नहीं तो इधर मैं अंडा देती थी, नहीं तो एक जगह और है, उस जगह पे चल के देखते हैं। चलो चलो चलो, तो उधर में जाके हम लोग देखते हैं उधर में अंडा दी है कि नहीं। अभी देखिए हमारी मुर्गी ना वो कबूतरों के पास जाके उसको क्या कर रही है, मारने के लिए गई होगी। तो इस पे अंडा देती है, इस पे भी अंडा नहीं है। तो हमारा सफेद वाला मुर्गा, अरे मम्मी बोली थी ना कि हमारा रेबिट ना बिल कर दिया है, और उस सही में कर दिया है। देखिए कहाँ किया है, इधर में दिख रहा है, उधर घर बना रहा है रेबिट। पता नहीं क्या हो गया उसको ना, बाहर रहने का मन नहीं कर रहा है, वो अपना घर बराबर है ढूंढ ढूंढ ही रहा है। भाई दो दिन और रेबिट हमारा इंतजार कर ले तो उसको भी घर में मिनी जू में रेडी हो जाएगा। तभी हमारी देखिए माँ बेटी दोनों लड़ रही हैं, देख रहे हैं, ये देखिए। वो बस दिखाने के लिए, अगर उसकी बेटी को कोई जाके मारता है ना तो तुरंत उसकी आके माँ मारने लगती है। क्या बेटा गोदी नहीं, चलो चलो। हमारा जो कड़कनाथ मुर्गा है, इसकी मुर्गी जो अंडे दी है अभी तीन तीन एक चार ही अंडे दी है काली वाली मुर्गी। तो अभी उसका अभी दो तीन दिन से दे भी नहीं रही है, पता नहीं कहीं और जाके दे रही होगी। उसको देखते हैं कुड़ुक तो नहीं हो गई है। उसे धीरे धीरे ना ये पंख उखा उठा रही है कुरुक जैसा। तो भाई आप लोग अगर कोई रखा होगा ना कड़कनाथ मुर्गा तो मुझे कमेंट कीजिएगा कि ये कितने अंडे देती है। मुझे लगता है तीन ही चार अंडे नहीं ना देती है। और कुड़ुक हो गई, क्या हो गया? गाड़ी छोड़ दो गाड़ी को, तो कुड़ुक हो, नहीं ना हो गई। आप मुझे कमेंट कीजिएगा कितने अंडे देती है। कि आज की हमारी वीडियो उम्मीद करते हैं आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नए वीडियो। बाय दोस्तों।